नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका स्टडी फॉर्ड सिविल सर्विसेस के इस्ट्री शक्षन में देखें दोस्तों हम अपना वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ रहे थे इसमें एड हो सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा जो चैप्टर है दिट्य विश्विद के कारण तो बिलकुल वही है जो मैंने आपको पूरा सिक्वेंस पढ़ाया था कि प्रत्म विश्विद के बाद क्या हुआ इटली में किस प्रकार से फासिवाद का जन्म हुआ हिटलर का नाजीवात किस प्रकार से आया ये सबी जो कारण है यही दिट्य विश्विद के कारण बनते हैं लेकिन उसके पहले एक छोटा सा टॉपिक और है हमारा की 1929 यानि 1929 की वैश्विक आर्थिक मंदी इसने भी दिट्य विश्विद को शुरू किया था तो इसके बारे में पहले हम जान लेते हैं कि क्या थी है वस्तूता देखिए वैश्विक आर्थिक मंदी से क्या मतलब है इसका मैं आपको बताऊं कि जो दिट्य विश्विद हुआ था जो पर्थम विश्विद हुआ था प्रतम विश्वित के बाद जो विश्व के मनलब यो यूरोप के देश थे उनके आर्थिक इस्तिती इतनी डावाडोल हो चुकी थी अर्थ विवस्ता बिल्कुल पतन पर थी तो ये वही आर्थिक मंदी है ठीक है तो उन देशों ने क्या किया था आपके अमेरिका से जो है रिन लेना शुरू किया था और अमेरिका उस समय क्या हो गया था सूद्रड अर्थ विवस्ता में आ गया था क्योंकि वो प्रतम विश्वित के दोरान क्या था युद्धों से लगबग बिल्कुल दूरी बनाये हुए था ठीक है तो ऐसे में जो यूरोप के देश थे उन् यानि उसके शेर मार्केट में जब गिरावट आई तो उसका प्रभाव पूरे किस पे पड़ा यूरोप के देशों पे बढ़ा और पूरी तरीके से जो उपनिवेश्थ थे या यूरोप के देश थे उनमें भी आर्थिक मन्दी आ गई तो इसी को कहा जाता है वैश्विक आर्थिक मंदी 1929 की देखे वस्तूता है क्या कि जो अमेरिका है उसका जो डॉलर है वो पूरे विश्व में क्या है acceptable है तो उसके कारण जब भी कभी अमेरिका का कोई भी सेक्टर मतलब उचा नीचा या डामाडोल होता है तो उसका प्रभाव किस पर आता है पूरे पूरे व विकास में ही संकटों का चक्र नहीत है देखे यानि कालमाक्स बहुत पहले इस बात को बॉल चुका था कि पूरे विकास है वो क्या है आपका संकट की स्थिति है यानि अगर उसमें संकट आया तो आपको उसके साथ क्या होगा आपको भी उसका नुकसान होगा चूंकि इस पद्दती में विकास का कारण मुनाफ़ा है, सामाजिक आउशक्ता नहीं, इसलिए उत्पादन, वित्रण, मुद्र, इस्विती, महंगाई जैसी समस्यां इसके मूल सभाओ का इस्सा है, यानि देखे, पुंजीवादी जो आपका सिस्टम है, उसमें जो सिस्टम चलता है, जो उसका विकास होता है, डवलप्मेंट होता है, उसमें केवल और केवल उसका लक्षे मुनाफ़ा होता है, यानि मुनाफ़े के लिए ही पुंजीवादी जो सिस्टम है, आपका वो काम करता है, तो इसमें क्या होता है, जो सामाजिक आउशक्ता है, उनके लिए क्या है, इसमें उत्पादन, वित्रण, मुद्रस्पति, यानी मह alemanis, ठेकेर जैसी समस्या क्या होती है इसमें निहित होती है और इसने यहाँ भी कहा कि यह चक्र तो अनिवारे है भले इसका अंत्राल भिन sahP तो यह किसके बारे में बता है हमने Carl Marx के बारे में बता है अब थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं क्या कारण थे इसके विश्युद के दौरान रक्षा और सेन्य आउशक्ता के तहट यूरोपिय देशों में भारी उत्पादन शुरू हुआ लोगों को रोजगार मिला किन्तु युद्ध समापती के बाद जब मांग घटने लगी तो युद्ध के प्रभाव से तरस्त उद्योग या तो बंद होने लगे या फिर उन्होंने चटनी शुरू कर दी जिससे बेरोजगारी फैलने लगी यानि देखे हमने इसमें क्या बात बताईए कि जो प्रतम जिशुद हमारा हुआ था उस दोरान क्या था कि युद्ध म जब डिमांड कतम होई तो ये जो वेक्टरिया थी在的 ये दीरे दीरे बंद होने लगी रोगों کا जो इ रोजगार छिनना शुरू हो गया था ऐसे में क्या हो गया था आपके रोजगारों में चटनी शुरू हो गई थी और लोग बेरोजगार हो गए थे युद्ध में टट उत्पादन की प्रवर्ती ही मंदी का प्रमुक कारण बन गई क्योंकि युद के बाद जब मांग घटी तो इन उध्योगों ने वस्तू की कीमत कम करने की बजाए श्रमिकों को रोजगार विहीन कर दिया और इस तरह बेरोजगारी का क्रम शक्ती और कम उत्पादन का एक ऐसे ही युद्ध आपका खतम होता है तो वो क्या करता है उत्पादन कम वस्तू की कीमत कम करने की बजाए वो क्या करता है कि श्रमिकों को ही अपने उससे फैक्टरियों से निकालना शुरू कर देता है तो ऐसे में एक तो उत्पादन कम उत्पादन और दूसरा बेरोजग बड़ी उधारन सोरोप 1923 से 1929 के बीच और द्योगिक लाब की दर 70% बड़ी परंतु आए में 8% की व्रद्धी नहीं हुई यानि देखे क्या हो रहा था कि आपके जो प्रोडक्शन था वो तो कंटीन्यू होता जा रहा था लेकिन लोगों की आए में व्रद्धी नहीं हो र क्योंकि लोगों के पास क्रशमता ही नहीं थी इस निर्यात एक बहतर विकल्प हो सकता था किन्तु सभी देशों ने संदक्शनवादी नीती अपना कर आयात प्रतिबंधित कर दिया था ऐसे में ये युरोप्य देश आर्थिक समस्याओं से गरशित होने लगी और इनकी न इसमें क्या था जब हमने इटली का जो फासीवाद था नाजीवाद था ये जो उग्र राष्टवाद के चरण थे इनको देखा तो इनके दोरान क्या होता है कि जो जनता है वो अपने राष्ट के प्रती इतना राष्ट भक्त उनमें उबर कर सामने आता है कि वो एक संरक्ष अपने देशों की बजाए अपने देशों की जो वस्तुएं थी उनको भुभोग करना शुरू करते हैं तो ऐसे में बहार से जो चीजे आ रही थी जो आयात हो रहा था उस पर प्रतिबंद लगा दिया जाता है ठीके और अपने ही देश की चीजों को यूस करना शुरू किया इसी समय अमेरिका में शेयर मार्केट में निवेश की प्रवर्ति भी अत्यदिक लोगप्रिय हो रही थी और लगबग तीन गुना मुनाफ़ा इस निवेश से प्राप्त किया जा रहा था किन्तु मंदी का विशलेशन करते हुए जब निवेश को ने अपना पैसा भापस शुरू किया तो वाल स्ट्रीट के आकस्मिक पतन से अमरीकी अर्थविवस्ता की खामिया इस पर श्ट हो गए और चुकी पुझी वादी देश अमरीकी संबंदों पर निर्भरते अत्यवे त्री वार्षी वैश्विक मंदी फैलने लगी मतलब क्या है कि ये दोर ऐसा आ रहा था कि वही जो यूरोप के जो देश थे उनके पास पैसा भी पैसा तो था लेकिन एक जुएं की तरह वो कहां लगा रहे थे उसको अमरीकी शेयर मार्केट में लगा रहे थे तो जैसे ही वो शेयर मार्केट गिरता है तो उसका पूरा प्रभाव किस पर आता है जो परीबी बुकमरी जैसे सामाजिक दूस परिणाम सामने आ गए इस मंदी का राजनेतिक परिणाम भी अती महत्वपुन साबित हुआ एक तरफ तो पूंजिवादी अर्थ विवस्ता की जगह साम्मेवादी विचारधारा में विश्वास बड़ा तो दूसरी और यह मंदी ही देखिए कि यह जो आर्थिक मंदी थी इसने क्या किया पूंजिवादी जो विचारधारा ती उसकी पोल खोल दी थी दूसरी और रूस में इसी समय साम्मेवादी विचारधारा प्रसारित हो रही थी जिसका में मकसद था कि जो उत्पादन वितरन प्रनाली है वो समाज के हिसाब से होना चाहिए जो आम लोग है जो निचले हासिये के लोग है उनके हिसाब से पूरा का पूरा सिस्टम चलना चाहिए जबकि पूंजिवादी अर्थमेवस्ता या विचारधारा में क्या था कि जो भी आपका उत्पादन प्रनाली वितरन प्रनाली हो या जो पूर अब जो है साम्मेवादी विचार धारा को लोग थोड़ा-थोड़ा मानने लगे थे और इसी समय जो बेरोजगारी इसके कारण फैली थी आर्थ विवस्ता का पतन हुआ था इसी समय हिटलर और मुसुलिनी जैसे अधिनायक वादी जो नेतरत करता थे उनका क्या होता है उनक क्या करते अपने अपने देशों की अर्थ विवस्ता को सुधार कर रोजगार दिलाने का लोगों को आश्वासन देते हैं तो इसलिए कहा जाता है कि हिटलर और मुसुलिनी का जो उदय हुआ था वो आर्थिक मंदी ने ही किया था ठीक है तो ये वैश्विक आर्थिक मंद ठीक है ठीक दिखे दिट्टे विश्विद की जो आउदी थी वो 1939 से 1945 तक थी इसके कई सारे कारण हम जानेंगे लेकिन इसका जो करम था वो मैंने आपको बताय दिया था कि किस प्रकार से प्रथम विश्विद के बाद आपके इटली में मुसुलिनी का विकास होता है या अब जाने जो आपका दिट्टे विश्विद बना था तो अब इसके जो कारण है उनको हम देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या लिखना है देखे इसका जो पहला कारण है वो है आपका पैरिस का सांती सम्मेलन ये क्यों हुआ था हमने जब प्रथम विश्विद पढ़ा था तो उसके जो युद समापती हुई थी वो पैरिस के सांती सम्मेलन से हुई थी ये हमने जाना था ठीक है अब देखे ये क्यों उत्परदाई है दिट्टे विश्विद के लिए देखे इसमें क्या था कि ये जो पैरिस का सांती सम्मेलन हुआ था इसमें पराजित जो प्लस निसस्त्री करण करनी के लिए क्या किया गया था उनको मजबूर किया गया था तो इस प्रकार की जो पराजित जो मतलब जो राष्ट थे उनके साथ अपमान जनक संधिया उन्होंने करी थी और जब भी अगर वो देश शक्तिशाली उबर कर सामने आएंगे तो वो को आपने इतना ज़्यादा अपमानित किया कि आपको खुद को पता है कि जब ये वापस से शक्तिशाली होगा तो इसका बदला जरूर लेगा तो ये वही अपमान जनक संधिया थी दूसरी बात है, इसमें इटली की महत्तुकांशा, देखिंए, इटली की महत्तुकांशा इसमें क्या है कि इटली जो है आपके परथम विष्युद में पहले तो आपके जर्मनी की और से सम्मिलित हुआ था, ठीक है उसके बाद वो किस और चला गया था मित्र राष्टो यानि आपके जो ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया थे उनकी और चला गया था वस्तूता वो यह देख रहा था कि उसके जो हित हैं वो किसके साथ जादा मतलब बन रहे हैं सबसे पहले उसने देखा कि जर्मनी जो है उसके साथ उसके हित सद सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं हुआ तब वो जाकर मित्र राष्टों के साथ मिल गया लेकिन जब मित्र राष्टों के साथ भी उसके हितों की पूर्ती नहीं की गई तो ऐसे में इटली क्या हो जाता है आसंतु सुमान जनक संधिया इटली की महत्व कांशा जो कि किसी के साथ भी पूरी नहीं हुई थी और जो तीसरा है वो है आपके राष्ट संग की असफलता देखिए जो आपका प्रतम विश्युद हुआ था उसके बाद ऐसा युद ना हो इसके लिए राष्ट संग की स्तापना की गई थी एक अंतराष्टिय मंच के रूप में लेकिन ये जो राष्ट संग था ये कंट्रोल करने में बिल्कुल आसफल जो है आपका हो जाता है क्यों हो जाता है कुछ ऐसे उधारण आते हैं सामने जैसे की चीन का एक शित्र था मंचूरिया उस पर क्या करता है जापान अ टिलर का वहाँ पर उद्य होता है तो वो नी सस्त्री करन को छोड़कर सस्त्री करन अपना लेलता है तब भी आपका राष्ट संग जो है मूग दर्शक होकर देखता रहता है तो ऐसे में ये पूरी तरीके से असफल हो जाता है तो ये पैरिस सांती सम्मेलन के क्या थे आप अमेरिका का जो रिन थे अमेरिका का रिन जो है सब लोगों पर यानि यूरोप के देशों पर बढ़ रहा था ठीक है तो ऐसे में क्या हो रहा था कि आर्थिक आस्तिर्था को सुल जाने में जो आपकी लोकतांत्रिक सरकारे थी वो असफल हो जाती है यानि अमेरिका का रिन वैश्विक आर्थिक मंदी के दोरान अमेरिका से जो रिन लिये जा रहे थे यूरोप ये देश तो ऐसे में जब अमेरिका के अर्थविवस्ता का पतन हुआ तो उसका जो इफेक्ट था वो यूरोप के अन्य देशों पर भी आया जैसे कि आपका जर्मनी में नाजिवाद, हिटलर के नेतरत में, इटली में फासिवाद, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग ये सांतवना देते हैं कि ये जो आर्थिक बंदी आई है, लोगों के पास रोजगार नहीं है, हमें नेता चुनो, हम आपको इसका क्या करेंगे, इस जो आपके देश होते हैं, ये क्या करते हैं, आपके विस्तारवादी नीतियां अपनाते हैं, जैसे जर्मनी का हिटलर कहता है, कि अखिल जर्मन समराज्य होना चाहिए, इसके अंतरगतों कहता है, कि जिन भी देशों में जर्मनी मूल के लोग रह रहे हैं, वो सब एक जो जर्मनी में मिल जाने चाहिए ठीक है इसी प्रकार से इटली क्या करता है अफरिका का जो अभी सीनिया है जिसको वर्तमान में इथोपिया का आ जाता है उस पर अपना अधिकार कर लेता है जापान मंचूरिया पर कर लेता है क्यों कर लेता है क्योंकि आर्थिक मंदी अर्थ विवस्ता को सुधारने के लिए ये उपनिवेश बनाना चाहते थे और वहाँ पर बाजार और कच्चे माल की आपूर्थी करना चाहते थे या लेना चाहते थे ठीक है तो इस मतलब टोटली अगर हम कहें तो वैश्विक आर्थिक मंदी ने सेन्यवाद, सस्त्री करण, उगर राष्टवाद और आकरामक विस्तार नीती को क्या दिया बढ़ावा दिया ठीक है तो यह हम कारण देख रहे हैं दित्ते विश्विद के जिसमें पहला तो हमने देख लिया पैरिस सांती समझोलन दूसरा है आपका वैश्विक आर्थिक मंदी अब तीसरा कारण हम देखत विशेश को क्या किया जाता है उसके according जो नीतिया बनाई जाती है ताकि उसको विशेश रूप से फायदा हो ठीक है तो यह कहलाती है तुष्टिकरण की नीती यानि किसी वर्ग विशेश को ऐसी नीतिया बनाकर संतुष्ट करना कि उसका क्या हो भला हो तो यह जो तुष् जो कुछ देश हैं अपनी विस्तारवादी नीती जब अपनाते हैं तो उसका भी विरूद नहीं करता है वो उनके प्रती तुष्टीकरण की नीती अपनाता है यानि उनको वो काम करने देता है इस कारण से क्या होता है कि आपका जो ये देश थे इनकी महतुकांशा बढ़ जाती है और उसकी परिणीति हैं में दिट्टे विश्युद के रूप में दिखाई देती है अब देखे क्या क्या थी वो नीतियां जैसे जापान जो है मंचूरिया पर अधिकार कर लेता है चीन का मंचूरिया शेतर पर तब भी ब्रिटैन कुछ नहीं बोलता है चाहता तो जो है फ्रांस और ये जो मित रास्ते मिलकर उस पर आकरमन कर सकते थे या उस पर जवाबी कारवाही कर सकते थे लेकिन ब्रिटैन ऐसा नहीं करता है इसी प्रकार से इटली क्या करता है इटली से उसकी तुष्टिकरन कैसे हो रहा था कि बही देखिए जो इटली है आपका वो भुमद्य शागरिय सेत्र में इस्तित है, ये सब आप लोग जानते ही होंगे कि किस प्रकार से इटली का भोगौलिक विस्तार है, मैप में भुगोल में आपने देखा होगा, ठीक है, तो ब्रिटैन क्या चाहता था, ब्रिटैन चाहता था कि उसके जो हित थे, वो हमेशा व्यापार को लेकर रहे थे, वो अपने व्यापार को या उपनिवेशों को रक्षा करना चाहता था, तो ऐसे में भुमद्य सागर पर शांती बनाये रखना, या भुमद्य सागर पर कंट्रोल इस्तापित करना उसका पहला लक्षे था, किसका ब्रिटैन का, तो इटली पर से होने वाला, उसका व्यापार जो है, वो प्रभावित हो जाता, तो ऐसे में वो इटली को भी क्या करता है, तुष्टिकरन की नीती अपनाता है, जर्मनि जो शेत्र था, परतम विश्वुद के बाद, वो क्या हो गया था, उसको पूरी तरीके से अक तरीके से प्रिटेन के साथ तुष्टिकरण की नीती अपनाता है प्लस उसका एक कारण और भी था कि ब्रिटेन कभी भी नहीं चाहता था कि यूरोप में फ्रांस जो है शक्तिशाली बनकर उबरें इस कारण से वो जर्मनी को भी क्या कर रहा था सपोर्ट कर रहा था यानि वो शक्ति संतूलन इस्तापित करना जाता था तो ये इस प्रकार से वो जर्मनी के साथ तुष्टिकरण की नीती अपनाता है इतनी जदा तुष्टिकरण की नीती अपनाता है कि एक म्यूनिक समझोता हुआ था इस म्यूनिक समझोते के अंतरगत जब जर्मन के हिटलर ने जो आपका सुडेटन लेंड है चेकोसलाविया का उस पर अधिकार कर लिया था और फिर पूरे चेकोसलाविया पर अधिकार कर लिया था तो इस प्रकार से ब्रिटैन की जो तुष्टिकरन की नीती है उसको चरम परे नीती यहाँ पर देखी जा सकत यह सब मैंने आपको बताया है कि म्यूनिक समझोता क्या था किस प्रकार से उस डर्टन लेंड और चेकोसलो वाक्या पर वो क्या करता है अधिकार जमाता है सब मैं आपको बता चुका हूं तो यह उसकी तुष्टिकरण की नीती थी और देखिए इसमें जो आपका ब्रिटैन का पीम था चेंबरलीन उसकी एक गलत आउधारना भी थी वो यह समस्ता था कि इटली और जर्मनी जो है बहुत जादा इनको बरबाद कर दिया जा चुका है या इनके अर्थवेवस्ता का पतन हो चुका है तो ऐसे में अगर ये कुछ शेत्रों पर अधिकार कर रहे हैं तो इनको करने दो इन शेत्रों पर अधिकार करके ये क्या हो जाएंगे संतुष्ट हो जाएंगे लेकिन ये उसकी बिल्कुल गलत आउधाना थी ऐसे शेत्रों पर अधिकार करते करते उनकी म पूरे उसके कारण है किसके दित्य विश्युद के इसमें हमने पहला कारण देखा पैरिस का सांती सम्मिलन कि किस प्रकार से उसने एक बेस तयार कर दिया था फिर हमने वैश्विक आर्थिक मंदी को पहले देखा कि किस प्रकार से आपके नाजिवाद, फासिवाद, जैसे अधिनायक वादी जो नेत्रत है वो उबर कर सामने आते हैं और फिर जो तीसरा कारण था वो उसमें हमने पढ़ा तुष्टी करण की नीती ठीक है तुष्टी करण की नीती के तरहत हमने पूरा देखा कि किस प्रकार से इटली और जर्मनी को मनलव अपना समराज्य विस्तार करने में छूट दे दी जाती है और फिर उनकी महतुकांचा इतनी बढ़ जाती है कि अंतता आपका दिट्टे विश्विद शुरू हो जाता है तो ये हो गए दिट्टे विश्विद के कारण अब आगे इसमें देखते हैं कि क्या है हमारा अब हम पढ़ेंगे दिट्टे विश्विद के चरण यानि दिट्टे विश्विद शुरू तो हो गया लेकिन वो किस तरीके से आगे बढ़ता रहा या उसमें क्या-क्या किस किस पर युद्ध हुआ क्या-क्या उसका घटना करम था यह सब हम जानेंगे देखे एक सितंबर 1949 यानि 1939 को जापान का पॉलेंड पर कबजा हो जाता है और इसी कबजे के विरुद जो है युद्ध की गोशना कर दी जाती है तीन सितंबर को यानि मैंने आपको भी अभी बताया है कि किस प्रकार से जापान नहीं आएगा यह पर जर्मनी आएगा सोरी यहां पर जर्मनी का पॉलेंड पर कबजा हो जाता है और जर्मनी के विरुद जो है आपकी युद्ध की गोशना कर दी जाती है ठीक है तो यहीं से आपका दित्ते विश्युद स्टार्ट हो जाता है अब यह जो दित्ते विश्युद है यह कुल मिलाकर आपके पाच चरण में हमने इसको पढ़ने के साब से बार दिया है तो इसको हम देखेंगे देखें जो प्रथम चरण है इसमें होता क्या है आप समस्त्र जाईएगा इसमें मलब ऐसा कुछ जादा जानने के लिए नहीं है आपसे पूछा भी नहीं जाता है, कभी ऐसा क्योशन नहीं आता है, कि जित्ते विशुद में किस प्रकार से देशों पर कबजा होता गया, या इसके चरण कैसे थे, ऐसा नहीं पूछा जाता है, ये केवल आपको समझाने के इसाब से मैं बता रहा हूँ, देखे क्या था, ज पस्चिमी पॉलेंड था, उस पर जर्मनी अपना कबजा जमा लेता है, यानि देखे आपका अगर ये पॉलेंड है, तो इसके दो भाग कर लिए जाते हैं, जो पस्चिम वाला इलाका है, इस पर कौन अधिकार कर लेता है, जर्मनी, और जो पूर्वी वाला इलाका है, उस आपका बाल्टिक सागर है, उसके पाज तीन देश हैं, जो कि आपके बाल्टिक राज्ये कहलाते हैं, जिसमें इस्टोनिया, लाट्विया और लिथुवानिया आता है, ठीक है, इन तीनों पर कौन कबजा कर लेता है, सोवियत संग अपना कबजा कर लेता है, और एक फिनल आपको दिखाई देगा, उसी फिनलेंड पर सोवियत संग आपका क्या कर लेता है, कबजा कर लेता है, अब फिनलेंड के बारे में एक बहुत अच्छा फैक्ट है, मेरे को याद आगया, मैं आपको बता दूँ कि जो नोकिया कंपनी है, वो कहां की है, ठीक है, नोकिया, न पर जर्मनी का कबजा हो जाता है, यानि अब जर्मनी क्या करता है, जो फ्रांस था, उस पर आक्रमन कर देता है, और आक्रमन करके लगबग आदे भाग पर, जिसमें उस पैरिस भी इंकलूड था, वहां पर जर्मनी अपना समराज्य इस्तापित कर देता है, और जो बचा ह वहाँ आदा भाग था, वहाँ पर विशी नगर को केंद्र बनाकर एक कटपुतली सरकार जो है, इस्तापित कर देते हैं, फ्रांस के लोग, ठीक है, फ्रांस की सरकार, तो अब देखें, आप कितना ज़्यादा जर्मनी बढ़ रहा है, कि उसने फ्रांस पर भी कबजा कर लिय अब देखें, आगे जर्मनी क्या रुक अपनाता है, जर्मनी ऑपरेशन बाक रोसा, यानि रूस पर आकरमन का अपनाता है, और वो बालकन शित्र की और मूव करता है, बालकन शित्र में ने आपको बता दिया क्या था, ठीक है, इसके पहले वीडियो में, तो उसी बालकन हंगरी और बुलगारिया का करते हैं, आपके युद्ध होने से पहले ही जर्मनी से क्या करते हैं, आपके समझोता कर लेते हैं, एक संधी कर लेते हैं, ठीक है, आगे फिर जो युगोसलाविया होता है, उस पर आकरमन करके उसको कबजे में ले लिया जाता है, यह जो ग्री पूप के देशों को अपने कब्जे में लेता जारा है. ठीक है, इंग्लेंड पर भी वो कब्जा करने की कोशिश करता है, कई उसके जो विमान थे, वो उस पर बंबर साते हैं, लेकिन उस पर कभी वो कब्जा नहीं कर पाता है. और इधर अगर अफरीका में देखें तो इंगलेंड ने अफरीका में लीबिया, सुमाली लेंड और अभी सीनिया से इटली को हरा दिया ठीक है यानि इंगलेंड क्या करता है इटली को खदेर देता है अफरीका से यह यह जो शित्रे लीबिया, सुमाली लेंड और अभी सीन इबनान है, ट्रांस जॉर्डन जो शित्र है, यहाँ पर ब्रिटैन का कबजा हो जाता है, ठीक है, यानि हम ये पूरे घटना करम देख रहे हैं कि कौन-कौन सा देश किसके कबजे में आ जाता है, अब ये जो दित्य विश्विध था, इसके दोरान कुछ देश जो हैं वो आ केंडर्ल फ्रेंको, जिसकी सरकार वहां पर थी, उसका जुकाओ जो है वो जर्मनी की और ता, ठीक। पालकन की और मुख करता है जिसमें रुमानिया, हंगरी, बुल्गारिया, युगोसलाविया और ग्रीक पर उसका कबजा हो जाता है इधर आपका इंगलेंड जो है आपका अफरीका में आपका कबजा कर लेता है और फिर जो हिटलर है उसी अफरीका के कबजे को अपने कबज दित्ये चरण में देखिए हिटलर का जो है अब रूस सेत्र पर आकरमन का दौर होता है ये मतलब वो पुरी तरीके से सोव्यक संगी तरफ अपना मुख कर लेता है सबसे पहले वो क्या करता है युक्रेन पर अधिकार कर लेता है ठीक है युक्रेन का है मैप में देखना आप प्रित्म चरण में हमने पढ़ा था कि ये जो देश थे इन पर कौन कबजा करता है? सोवित संग अपना कबजा करता है लेकिन दित्त्य चरण जब हम पढ़ते हैं तो हिटलर आगे बढ़ते हुए इन शित्रों को अपने कबजे में ले लेता है ठीक है? अब वो क्या करता है लेनिन ग्रान वह मासको का घहराओ कर लेता यानि वो इतना आगे बढ़ जाता है कि मासको जो कि रूस की राजदानी है लेनिन ग्रान जो वहां का शहर है उन दोनों को क्या कर लेता है ये घेर लेता है लेकिन देखिए परिस्तितियों नहीं जो है इटलर का साथ नहीं दिया क्योंकि ये जो शित्र थे यहाँ पर भीशन ठंड थी, ठीक है, सर्दी का ये आपका atmosphere था, सर्दी का मौसम था आपका, तो इतनी ठंड के कारण जो जर्मन से न थी उसको वापस जाना पड़ता है, यानि वो मासको को जीतने में सफल नहीं हो पाता है, और इसी समय आपके Britain औ करता है, आपका Britain और अमेरिका से संदी कर लेता है, ठीक है, तो ये दित्य चरण आपका खतम हो जाता है, दीके तृत्य चरण में क्या होता है, इसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे, कि जो आपका second world war था, यानि जो दित्य विश्यूद था, इसका जो पहला विस्पोर् पहलारवादी नीती अपनाता है, वो सबसे पहले मंचूरिया पर अधिकार कर लेता है, फिर आगर जा किर वो हवाई दीप, हवाई दीप के पल हावर पर क्या करता है, तो ऐसे में अमेरिका जो है युद की गूषना कर देता है, जापान के विरुद और कुछ दिनों अब देखे जापान क्या करता है इस समय उसने यहाँ पर मंचूरिया पर अधिकार कर लिया परल हाबर पर अधिकार कर लिया उसके बाद देखे आप फिलिपीन्स पर मलाया पर इंडो चाइना इंडो नेशिया सिंगापूर बर्मा भारत की पूर्वी सीमा तक वो अपने कब कबजे में ले ले लेता है यानि कितना ज़्यादा वो विस्तार कर चुका होता है जापान ठीक है अब देखे ब्रिटैन ने अमेरीकी सेना के साथ उत्री अफरीका पर पुना गबजा कर लिया उत्री अफरीका यानि कि हमने पढ़ाता है कि सबसे पहले ब्रिटैन अभी सी लीबिया से किसको भगा देता है इटली को भगा देता है फिर वहाँ पर हिटलर का शाशन हो जाता है हिटलर कबजे में ले ले लेता है तो उसी हिटलर की सेना को बिटैन अमेरिका सेना के सायोग से भगा देता है और वहाँ पर कबजा कर लेता है ठीक है और अब क्या होता है देखे आपका गर्मी का मौसम आ गया था तो गर्मी का फायदा उठाते वे हिटलर क्या करता है पुनर रूस की और रुख करता है और काकेसस जो प्रदेश है काकेसस परवत है एक वहाँ पर अपना कबजा कायम कर लेता है यानि अपना अधिकार में उसको ले लेता है और स्टालिन गरांद ने बिलकुल भी आत्म समर्पन नहीं किया और पूरे आत्म सम्मान वबाद्दूरी के साथ लड़ता गया और अंतता क्या होता है कि जो नाजसी फोस्ती यानि जर्मनी जो फोस्ती उसको आत्म समर्पन करना परता है तो यही इसी के साथ जो है आपका क्यों क्योंकि इसमें हिटलर के लगबग एक लाख से अधिक सैनिक मारे गये थे और कई हजार यहां पर बंदी बनाये गए ते कहां पर स्टालिन गरांद के आत्म समर्पन पर तो यहीं से शुरूात हो जाती है हिटलर के हार की ठीक है तो यह ओ गया अपका थीसरा चरण मे अब इसका चतूर्त चरण हम परते हैं दीगे चतूर्त चरण में क्या था कि जो आपके उत्री अफरीका है उस पर मित्र राष्टो का कबजा हो गया था ठीक है तो ऐसे में उस और से आपके दक्षणी यूरोप पर जाना बहुत जादा इजी हो गया था उनके लिए तो वो वो मुसलीनी जो वहां का चांसलर था या प्रदान मंतरी था मुसलीनी को क्या करता है बंदी बनाने का आदेश जिता और मित्र राष्टो के साथ युद्ध विराम संदी का क्या कर देता है गोशना कर देता है इसी समय हिटलर क्या करता है आपका रोम पर आकर्मन कर उसे गटा देते हैं ठीक है तो ये गटना करम चलता जा रहा है इसमें समझने जैसा कुछ नहीं है आप सम देखते जाईए इसको स्टालिन गरांद की हार के बाद जो जर्मन सेना थी सोव्यत संग्षेतर से हट चुकी थी और साथ ही पूर्वी पॉलेंड से भी हट चुकी थी या अब क्या होता है कि रुमानिया, हंगरी, बुल्गारिया पर वापस से सोव्यत संग का कबजा कायम हो जाता है युगोसलावे वे मार्शल टीटो क्या करते हैं सेना गठित करके अपने आपको जर्मन से मुक्त करा लेते हैं और 1944 तक पूर्वी यूरोप नाच्ची से मुक् जर्मन अधिकरत फ्रांस पर भी मित्राष्ट हमला करते हैं मतलब मित्राष्ट में आपके ब्रिटैन, अमेरिका ये सब मिलकर क्या करते हैं आपके फ्रांस पर अपनी सेना बेशते हैं नब थल जल से और जो वहां जर्मनी की सेना थी उसको हरा दिया जाता है ठीक है उसको अपने मतलब जो फ्रांस था वो अब वापस से सुतंतर हो जाता है फिर अंततर ये क्या करते हैं कि बर्लिन पर चारो दिशाओं से आकर्मन करना शुरू कर देते हैं बर्लिन क्या जर्मनी की राजधानी तो जर्मनी पर आकर्मन कर दिया जाता है बर्लिन अब हार जाता है कब हारता है, दो मvel gaat 1945 को, मित्र राष्टों के सामने आत्म समरपन वो कर देता है, कौन कर देता है, जर्मनी और योरोप में इस प्रकार से आपका युद्ध जो होता है, वो शान्त हो जाता है, युद्ध जो है आपका समाप्त हो जाता है, इसी दोरान 28 अपरेल 1945 को जब स्विज इस प्रकार से जो जर्मनी आगे बढ़ रहा था अब उसको पूरी तरीके से आत्म समर्पन करने के लिए बात दे कर दिया जाता है हिटलर जो है आपका आत्मत्या कर लेता है मुसुलीनी की गोली मार कर हत्या कर दी जाती है अब जो इसका लास्ट चरण है पंचम चरण है इसका इसमें देखे क्या होता है कि अब यूरोप में तो युद्ध समाप्त हो चुका है लेकिन इस और बचाता केवल आपका जापान जापान जो है वैसे तो इसका विस्तार 1944 तक आपका थम चुका था लेकिन इसके साथ युद्ध को जल्दी समाप्त करने के लिए अमेरिका जो इतिहास की सबसे दुखत घटना है उसको अपनाता है जापान पूरी तरीके से इससे नश्ट हो जाता है और आत्म समर्पन कर देता है और इस तरीके से जो आपका दिद्धे विश्विध है वो पूरी तरीके से समाप्त हो जाता है यानि समाप्ती का जो तातकालिक कारण था वो था अमेरिका द्वारा जापान पर परमाणू बंब का उप्योग तो ये आपके दिद्विश्युद के पूरे चरण है कि किस प्रकार से कौन-कौन से देश पर किसने कबज़ा किया और अन्तत आपका दिद्विश्युद समाप्त कैसे हुआ ठीक है तो ये सारे चरण हमने इसमें देख लिए हैं अब आगे हम इसमें पढ़ेंगे कि दिद्विश्युद के परिणाम या उसके प्रभाव क्या हुए इन सब को हम जानने की कोशिश करेंगे ठीक है देखें इसके points में हम देखेंगे यूरोप का पतन हो जाता है इसमें सबसे पहला जो परिणाम है यूरोप का पतन अब यूरोप का पतन कैसे जैसे कि यूरोप में जो महाशक्तियां बनी हुई थी जैसे England था, France था, Austria जर्मनी था, Italy था, इनका जो प्रभुत्व था वो एक तरीके से खतम हो जाता है क्योंकि दिट्टे विश्युद्द के दोरान इनकी पूरी की पूरी अर्थ विवस्ता या जो महाशक्तियां थी ये पूरी की पूरी नश्ट हो जाती है और इस समय नई चीज क्या होती है कि अमेरिका का प्रभुत्व कायम होता है विश्युमें इसका मतलब है कि जो महां की महत्वपूर्ण शक्तियां थी उनका पतन हो जाता है और उसकी जगह अमेरिका का प्रभुत कायम होता है। अमेरिका ने ले लिया, जर्मनी का फ्रांस ले ले लिया, एंग्लेंड ले ले लिया, रूस ने लिया, अब आगे जाकर क्या करते हैं 1949 में कि ये जो तीनों देश हैं ये मिलकर जो जर्मनी के इनके प्रदेश थे उनको मिलाकर एक क्या करते हैं पश्चिमी जर्मनी बना देत वो आपके सोवियत संग के प्रभाव में था और ये भी उसको 1949 में जर्मन जनतांत्रिक संग बना देता है ठीके और ये आपका समयवादी विचारधारा के प्रभाव में था यानि यूरोप के मानचितर में क्या परिवर्तन होता है कि जर्मनी का दो भागों में विवाजन हो पर हो जाता है एक था आपका अमेरिका और एक था आपका सोवियस संग अमेरिका दित्य विश्विद में किस प्रकार से सभी देशों की हल्प करता है टेकनोलोजी का विकास करता है ठीके तो ये शक्ति के रूप में उबर कर सामने आता है वहीं जो आपका सोवियस संग था ज शीत विशुद का दौर शुरू होता है, जो कि आपका चोथा यहाँपा है, परिणाम भी लिखा है, मैंने आपका, देखें शीत विशुद क्या होता है, शीत विशुद एक ऐसा दौर था दिट्य विशुद के बाद का, जिसमें मतलब आरोब प्रत्यारोब का जो है एक उपीस परकार का पुरा दोर चलता रहता है तो ये शीत यूद था, इसके बारे में पूरा चैप्टर है हमारा, उसको डिटेल में पड़ेंगे हम लेकिन ये जान लीजे कि शीतियुद का आरम हो जाता है एक तरफ पूंजी वादी देश थे तो दूसरे तब सामेवादी विचार धारा हैं थी ठीक है पाचवा जो परिणाम है इसका वो ये है उपनिवेश वाद का पतन हो जाता है और तृत्य विच्व का उद्भव होता है क्या है देखें मैंने आपको बता दिया कि जो समराज्य वादी शक्तियां थी वो कमजोर हो जाती है तो इस मौके का फायदा उठाकर जो उपनिवेश में बहुत ज्यादा महत्वपुन रोल अदा करते हैं इसमें कुछ एक्जामपल भी मैंने दिये हैं जैसे स्पेन के प्रभुत से बर्मा, श्री लंका, मलाया, मिस्र, फ्रांस से कंबोडिया, लाओस, हॉलेंड से जावा, सुमात्रा, बोड्नियों ये सब क्या हो जाते हैं इसमें उद्धित हुई थी एक अमेरिका और एक आपका रूस, तो एक तरफ फुंजी बादी विचार धारा थी, एक तरफ आपके साम्मे बादी विचार धारा थी, तो बाकी के जो देश थे वो अपने-पने अकॉर्डिंग इन गुटों में जाते जा रहे थे, लेकिन शुरू हुआ था, ये शुरू हुआ था भारत के नित्रत में, ठीक है, यानि भारत जैसे विकास चिल कुछ देश, जिसमें मिश्र, युगोसलाविया, ये देश शामिल थे, इन्होंने गुट निर्पेक्ष्टा को अपना आया था, ठीक है, तो ये भी उसमें उधे का प विश्युद यानि विश्युद जैसी जो आपके भैंकर भीशनकारी घटना है, वो दुबारा ना हो तथा, आपके पूरे विश्में अंतराष्टे सयोग वशांती स्तिर्ता को कायम करने के लिए सयोगत राष्ट संकी स्तापना भी की गई, ठीक है, अब देखिए, प्रा प्रादेशिक संगठनों की स्तापना करता है, जैसे कि नाटो, सैंटो, सीटो, बगदाद, पैक्ट, ये सारे आपके हैं, जिसको आगे हम जानेंगे, इसी प्रकार से साम्मे बाद सरकार की स्तापना और उसकी सुरक्षा के लिए भी सोवियत संग जो पैक्ट अपनाता है, उसको वार्सा पैक्ट का जाता है, हाला कि इसका आपका पतन हो चुका है, अभी केवल नाटो आपका स्तित में है, ये सारी अभी भी विश्वराजनीती को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, तो इस प्रकार से प्रादेशिक संगठनों का विकाज भी हुआ, और ये जो दौर था, देखिए, अब दित्य विश्वद के बाद का ये आतंक और भै का वातावरन हो जाता है, क्योंकि इस दौर में दित्य विश्वद के बाद जो है, आपके एक प्रकार से सेन्यगवाद और सस्त्रिकरण की होड लग जाती है, जो परमाणू बम अमेरिका ने यू देश को इतना शक्तिशाली ना होने दिया जाया, यानि बैलेंस, पावर जो है, पावर हमेशा बैलेंसिंग रहे, ठीक है, यानि इसके पास जितनी शक्ती है, उतनी शक्ती इसके पास रहे, अब क्या हो गया था, आतंक का संतूलन हो गया था, आतंक का संतूलन कैसे, कि जो जो देश हैं वो अपने आपको इतना जादा शक्ति-शाली करके आतंकित कर रहे थे दूसरे देशों को कि उस आतंक के प्रभाव से ही जो बागी के देश उस पर آकरमन करने की आयुद करने की नहीं सोचते थे यानि आतंक के बल पर संतूलन इस्तापित करना आतंक संतूलन हो गया था ठीक है फिर जो दस्वा आपका जो प्रभाव है वो है चीन की क्रांती देखी क्या हुआ था कि दित्य विश्वित के बाद जापान ने जब आत्म समर्पन कर दिया एक हमारा चैप्टर है उसको हम पढ़ेंगे ठीक है तो वहां हम जानेंगे कि बई क्या था ये अब देखे पश्चिमी एशिया पर क्या प्रभा होता है कि प्रतम विश्वित के बाद यहूदियों ने फिलिस्तान फिलिस्तीन में बसना शुरू किया था फिलिस्तीन और इ जो कि आपका फिलिस्तीन था वो लोग यहां पर आकर बसना शुरू कर देते हैं और जल्द ही इस देश को वो इसराइल का नाम दे देते हैं ठीक है ये इसराइल ठीक है इसराइल की राजधानी आपके जेरू सेलम है ठीक है अभी वरतमान में भी फिलिस्तीन और इसराइल का जो आपका मैटर है वो बहुत जादा उग्र है क्या है इसमें कि भई जो यहूदी यहाँ पर आए इसराइल में उन्होंने इस्तापित कर लिया अब यह जो फिलिस्तीन थे यहाँ पर अरब के लोग रहते थे तो ऐसे में अरब और यहूदियों के बीच क्या होने लगा सं इसराइल है ठीक है तो इन दोनों में हमेशा संगर्श होता रहता है ठीक और यह जो इसराइल है इसको 1940 में ब्रिटैन और अमेरिका ने माननेता दे दी थी इसके तो यह हो गए हमारे दित्ते विशुद के परिणाम और प्रभाव अगर और इसमें देखें तो देखें कु बहुत ज़्यादा प्रभाव अगर हम देखें तो इस समय जो है मानव का जो अस्तित है बिलकुल ऐसा हो गया था कि उसका कोई अस्तित ही नहीं है एक प्रमानूबं से पूरी तरीके से किस प्रकार से पूरा का पूरा एक शेत्र उजड़ गया था तो मानव के अस्तित पर यह भी जाना उसके कारण भी हमने जाने और उसके क्या प्रभाव हुए यह सब हमने जाने ठीक है तो अगर आपके कोई क्योशन आ जाया दित्ते विश्यू दिसे रिलेटेट तो आप इसको इजीली लिख सकते हैं तो आज के लिए के वल इतना ही अगर वीडियो आपको प